पढ़ाई दो रही होगी, पढ़ रहे होगे, आप लोगे होगे, स्वस्त भी होगे, यह भी उमीर है, आप लोगे, आप लोगे, चलिए, तो पिछले क्लास में, हम लोगों ने सूर दास को पढ़ लिए हैं, अब हम लोग तुल्थी दास को पढ़ना सुरू किये, तुल्थी दास का जो पद है, इसका सुर्शिक है, वनुस भंद, धनुश भंद नाम सिर्शक तो हम लोग पढ़ रहे हैं, तुल्थी दास का जो पढ़ना से लिया गया है, इसमें हम लोगों ने दोशो को पढ़ लिया है, आज हम लोग तीसरे पढ़ को पढ़ते हैं, परम मंत्र, मंत्र परम रभु जास बसा, विधी हरी हर सुर गर्व, महा मत्त गजराज कहूं, बस करकूं अंधुस खर्व, ताम रहेन। आजे पढ़ते हैं, बच्छों, काम धेहुं, काम कुसुन धन सायत लीने सकल भुवन, अपने बस कीन्थे, देवी तजव संसे असजानी, भन्जब धनुस राम सुन रानी, सथी बचन, सथी बचन सुनी, भै परितीती, मिटा विसाद बढ़े अतिपीती, तब राम ही, विलोती बैदेही सभें विदें, विनती, विनमती, जेहितें ही, मननी मन, मानव अकुलानी, हो प्रसंट अकुलानी, हो प्रसंट नहेश भवानी, करव सपल अपन सेवताई, करितीं, हरम चाप दुरताई, गननायक बदनायक सेवा, देवा, आजू लगे करें तुम, तव सेवा, बार बार बिनती सुन मोरी, करव उचाप उनतावती, ठोरी, प्रस्तुत पद के संदर्ण में, जब सीता जी की माता को सख्या समझाती है, तो उनका जो मन में राम की प्रती जो भैखा, वो समाथ हो जाता है, और वो आनद को राक्त करती है, आए इसका जाख्या देए, क्य मंत्र परम लगू, जास बसब, बीधि हरी हर को सुर गर्प, महा मंत्क गजराज दहुंм, बसब, खर अंगुस खर्प ». कहदा ही है वो सुनायना जी की सखी है कि गेरानी मंत्र तो बहुत छोटा है, मंत्र परम लगु, लगु मंत्र छोटा है, परम मंत्र बहुत, मंत्र तो जो है बहुत छोटा होता है, उतको तो कहीं लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, मंत्र बहुत देखने में भी छोटा होता है, लिखने, पढ़ने, सुनने सबने छोटा है मत तो परम मतला बहुत छोटा होता है लेकिन फिर भी वे अपने बस में सब को करता है किसको करता है विधी हरी हर सुरगार्द विधी मतलब ब्रह्पा हरी मतलब बिषनु और हर मतलब भगवान शिव क्या है बच्छों विधी विधी का मतलब ब्रह्म्ठा हरी का मतलब विश्णुम और ठार का मतलब धक्वान शिर्व सुद्ध देदा करें कि मंत्र बहुत छोटा होता है लेकिन फिर फिर वह ब्रह्मा विप्णुम है आज सभी देदाओं को अपने वस में कर लखता है मंत्र बहुत छोटा होता है लेकिन फिर वह ब्रह्मा विप्णुम है आज सभी देदाओं को अपने वस में कर लेता है हे सकी हे रानी काम देव का धनुस तो कुसुम का होता है मतलब फूल का है लेकिन फिर भी वह काम डेव जो है अपने कुसुम के धनुस, फूल के धनुस को ले करके सारे धुवन को अपने बस में कर रखें हैं देवी तज़व संजय अस जाने फेर आने ये सब जान करके सब सुनने के बाद अब आपके मन वे जो संजय है उसका आपकर प्यार करें इतना सब जानने के बाद, इतना सब जब मैंने आपसे बताया तो इसके बाद आपके मन में जो संजय है उस संजय का आप प्यार करें पड़ी त्यार करें भाज़ बधनुसुं और भiable रामुसुं सुथ. हे रानी भधनुस कई तोड़ेगा तो रामुनी तोड़ेगे आप परशान, ना ना. सखी बचलसु नी भै परती थी, मिटा भी साधू बढ़ों अतिपलेती. करें कि अपनी सक्षियों की द्वारा ऐसा वचर सुन करके, रानी की मन में जो राम को लेकर की संधे था, संधे था, वह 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 संधे मीटा अभिसाद बढ़ें अरुपिती और राम के प्रति उनका और जादा स्नेम जो है वो बढ़ जाता है क्या करें है कि सक्षियों के बात पर अखिन करने के बाद सक्षियों के बात सुनने के बाद राने के प्रत्मन में सुनेना जिके मन में राम के प्रति जो भै था संदे प्रति उनका प्रेम और ज्यादा बढ़ जाता है। तब राम अहीं बिलो की बैदेनी। सभय उन्हें बिलो अहीं जहीं जहीं। उसके बाद सिराम चंगर जी खनूस लोड़ने के लिए जारे होते हैं। और सिराम चंगर जी बैदेनी अर्थाक सीजा। सीता जी की तरफ देथे हैं। सभय विदा उबिनमन जही तहीं, वो अपने विदे में भी सभी देवताओं को जही तहीं, जैसे तैसे अपना बिंती करने लगती हैं, मनाने लगती हैं, अपने मन ही मन में सभी देवताओं का जैसे तैसे जही तहीं, और सब जिस तिस देवता का मनाने लगती हैं, जिस तिस मन में बहुत ब्याकुल होती हैं, परिशान होती हैं, आपुल होती हैं, और मन ही मन में ब्याकुल होती हैं, परिशान होती हैं, और मन ही मन में ब्याकुल होती हैं, परिशान होती हैं, और मन ही मन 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 म आज आप लोग हमारे उपर प्रशन हो जाएए करम सफल अपनी से उताए करी की तक करम चापन उताए कर रहे हैं कि मैंने करम सफल मैंने जो आपकी सेवा की है उसको आज सफल बनाएए कर रहे हैं कि है मैंने सफवानी आज आप लोग हमारे उपर प्रशन हो जाएए और मैं जो आप लोगों की सेवा की हूँ उसको आप लोग सफल बनाएए कर इंखित कि तुभारं चाप गोलता है और मेरे इंखित का ध्यान में रखते हुए जो धनुस का भारी पन है उसको आप लोग खर लेए अठाप जो धनुस भारी है उसका भारी पन हर करके मिटा करके उसको हलका कर दीगी गननाय कपरदायम सेवा आज जो लगें किन तरव सेवा फिर आगे गनेश जी की वंदना करते हुए जो गनेश जी को यार करते हैं इसी दिन के लिए इसी दिन के लिए मैंने आपका सेवा किया है बार बार मेरी दिन के को सुन लिए बार बार मेरी प्राथना को आप भ्यान से सुनिए और इस भनुस के भारी पन को हलका कर दीजिए भनुस के भारी पन को हर लिए और मिटा दीजिए उसके भारी पन को और भनुस को हलका कर दीजिए फिर से जेखते हैं बच्छों उपरसे क्या कर रहे हैं ? तुलसी बाबत हो रहे हैं कि मंत्र भू When we need to change our new हाथी को बहुत बिसाल होती है बहुत बड़ा सुन आपने ंंपश्म में कर लीता है कर रहे हैं तुसी दाजी की रा सकी कढ़ रहे हैं एंगरा नि फिर जो लो बहुत д cuánt को आ दा है लेकिन फिर्मी उसे ब्हद्भिश्ण महेद की अफुला उपाउर कर लेता है कोई ए सक्की आम देव तो फूलों का बांड değil कर Jewl आपती मन में जो संसर है, जो संका है, उस संका का परिप्याद करिए, उस संका को छोड़ जीए और ये बस इतना ध्यान रखें कि ये धनुस राम ही तोड़ेंगे, इस धनुस का भण्यन कोई और नहीं करेगा, ये धनुस राम ही तोड़ेंगे सखी के द्वारा इतना बचन सुनने के बाद उनके बचनों का विश्वास करते हुए सुनैला जी नहीं है वो विश्वास करती है उनके बचनों पर और विश्वास करने के बाद राम दिकें प्रति उनका प्रेम जो है वो और जादा बढ़ जाता है फिर सिराम चंदली भनुस को तोड़ने के लिए आगे बढ़ते हैं तो सीता जी को देखते हैं जैसे ही सीता जी देखती हैं कि राम हमारे करफ देख रहे हैं हमको देख रहे हैं सीता जी ने अपने विदय में ही जैसे तैसे जिस्तिस देवता को मनाने लगती हैं सीता जी मन में मन ही मन बहुत व्याकुम होती है आकुम होती है धबडाती है परशान होती है और परसान हो करके करती है कि हे महे सफवाने अब आप प्रसन हो जाए और ठाक हे महे सफवाने निर्शी जी और पार्वती जी आज आप उन्पर के बाद करिए और मैंने जो आपकी सेवा की हूँ, उस सेवा को आज सफल बनाईए और इस धनुस के भारिपन को हर लिए और थाथ धनुस को खलका कर दिए हे गड़ेस नायद, हे गड़ेस जी, हे बर्दान करने वाले गड़ेस भगवान जी आज ही के दिन के लिए, इसी दिन के लिए मैंने आपका सेवा किया था, मैं आपकी सेवा की थी इसलिए हे गड़ेस जी, बार-बार मैं आपसे बिंटी करती हूँ, आपसे प्रातना करती हूँ कि इस धनुस की वारी पंग को फरली जिए एकन बार बार मैं आपसे प्रात्ना करती हूँ इस धनुस को फलका कर दिए इसके वारी पंग को फरली जिए ठी है बचों? आड़ोग इतना ही पढ़ archives अगला कल पढ़रेंगे रोजय के पढ़रेंगे बचों Nur तो हम लोग देखने हैं कार्वस अंदर, शान करवस है, प्रसाद करें है, ठीक है बच्चों, आज इतना ही नेक्ष्ट कर पढ़ेंगे, आप लोग घर पे रगें, स्वस्त रगें, सुरक्षित रगें, और बिद कारें प्रतिदिन करते ज़िए, धन्यवाद बच्चों जिएे पुरक्षित रखें, स्वस्त बच्चों